नमस्कार दोस्तों, Bihari Yodha पे आप सभी का स्वागत है। ये स्पेशल वीडियो सीरीज है जिसमें हम लोग देख रहे हैं झारखंड के पर्यटन स्थल यानी झारखंड दर्शन कर रहे हैं इसमें। और झारखंड जो कि अपने प्राकृतिक सुंदरता के लिए तो जाना ही जाता है, इसके अलावा यहाँ पे मौजूद जो तीर्थ स्थल हो गए या पुराने किले को लेकर कई तरह की कहानियाँ प्रचलित हैं। इसी कड़ी को जारी रखते हुए आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे हरिहर धाम के बारे में। हरिहर धाम काहे फेमस है भाई, जहाँ शिवलिंग के निर्माण में तीस साल लगे थे। इसी के बारे में हम लोग पूरा डिस्कशन करेंगे इस वीडियो में। पहली बात जानिए कि ये कहाँ पे है, हरिहर धाम कहाँ पे है, तो ये गिरीडीह जगह है, गिरीडीह के बगदौर में है। कहाँ है? गिरीडीह के बगदौर में ये स्थित है। और ये किनके समर्पित है? ये जो है भगवान शिव को समर्पित है। यहाँ पे पूजा अर्चना होता है और अपने भव्य मंदिर को लेकर ये मशहूर है। पूरे देश से लोग यहाँ पे, पूरे देश से लोग जो शिवरात्रि होता है उसमें भी आते हैं। इसके अलावा जो सावन महीना होता है उसमें पूर्णिमा के दिन इस मंदिर में आते हैं और यहाँ पूरे सावन महीना कांवरियाँ भी भगवान शिव को जलाभिषेक करने के लिए आते रहते हैं। और ये भी नहीं, यहाँ शादी विवाह के लिए बहुत फेमस है जी। एक कहावत सुने ना, चट मंगनी चट पट ब्याह, चट मंगनी पट ब्याह के लिए भी फेमस है। और ऐसा भी कहा जाता है, मान लीजिए कि इन साल इतना शादी हुआ ना तो अगला साल उसमें इंक्रीजमेंट देखने को मिलता है। हर साल जितना शादी होता है ना, अगले साल उससे ज़्यादा शादी देखने को यहाँ पर मिलता है। अब बात करें इस मंदिर के निर्माण से संबंधित, तो देखिए इस मंदिर का निर्माण शिवलिंग के रूप में किया गया। क्या है? शिवलिंग के रूप में किया गया है। और इसकी ऊंचाई कितना है? तो पैंसठ फीट इसकी ऊंचाई है। और ये कितना दूर में फैला हुआ है? तो पच्चीस पच्चीस एकड़ में यह मंदिर फैला हुआ है। इसके अलावा आपको बता दें कि यहाँ पे आपको हनुमान मंदिर भी मिलेगा, हनुमान मंदिर जी देखने को मिलेगा। और यहाँ पे एक आश्रम भी है, एक आश्रम यहाँ पे देखने को मिलेगा। और एक और फैक्ट है जो कि आपको बता देते हैं, इससे संबंधित एक ऐसा फैक्ट था जो पहले था कि ऐसा कहा जाता था कि यह दुनिया का सबसे ऊंचा शिवलिंग है, दुनिया का सबसे ऊंचा शिवलिंग है, यानी कि ये पैंसठ मीटर का था ना, पैंसठ फीट का था, सॉरी पैंसठ फीट का था पहले, मगर ऐसा नहीं था। अब क्या हो गया है कि अब वर्तमान में अगर बात किया जाए तो दुनिया का सबसे ऊंचा, दुनिया का सबसे ऊंचा जो शिवलिंग है वो असम में पड़ता है। असम में एक जगह है नगांव, नगांव में ये पड़ता है महामृत्युंजय मंदिर। वहाँ पे हाल ही में 126 फीट ऊंचा शिवलिंग बना है जी, 126 फीट ऊंचा। और ये वाला कितना था, अगर ये वाला की बात किया जाए तो पैंसठ फीट। तो ये तो अब धारणा था जो पहले था, मगर अब क्या है, अब आप लोगों को चेंज करके याद करना होगा क्या कि वर्तमान में दुनिया का सबसे ऊंचा शिवलिंग असम में पड़ता है और जो झारखंड वाला है ये दूसरा स्थान पे आता है। अब आपको बता दें कि देखिए ये सुनहरा दृश्य वहीं का, ये असम का नगांव वाला जो महामृत्युंजय मंदिर है ना, वहाँ पे 126 फीट का जो शिवलिंग है। इसके अलावा आपको देखिए ये जो है ना, ये 25 फरवरी को 25 फरवरी को 2021 को वहाँ पे अमित शाह जी के द्वारा गया गया था। और वहाँ पे देखिए साफ शब्दों में लिखा गया है, महामृत्युंजय मंदिर में विश्व का सबसे बड़ा 126 फीट ऊंचे शिवलिंग का प्राण प्रतिष्ठा। तो आपको याद रखना है कि सबसे ऊंचा, विश्व में सबसे ऊंचा अगर शिवलिंग की बात किया जाए तो वो कहाँ है, तो असम है। तो ये था आज का वीडियो। अब देखिए हम जब भी वीडियो समाप्त करते हैं तो हम लोग क्विक रिवीजन करते हैं। क्विक रिवीजन आखिर इसमें सीखे क्या, तो पहला क्या सीखे कि यह जो मंदिर है झारखंड के गिरिडीह में स्थित है। कहाँ है? झारखंड के गिरिडीह के बागडोर में स्थित है। दूसरा का ये किनको समर्पित है, तो ये भगवान शिव को समर्पित है। इसके अलावा क्या, तो सावन महीना जो होता है वहाँ पे ज़्यादातर जो कंवरिया होते हैं वो वहाँ पे जाते हैं। इसके अलावा हर साल जाते रहते हैं, हमेशा वहाँ पे भीड़ लगा ही रहता है आपको। और आपको ये विवाह को लेकर, झारखंड में विवाह को लेकर सबसे प्रसिद्ध मंदिर है। ऐसा नहीं कि केवल झारखंड वाले लोग हैं, अन्य राज्यों से वहाँ शादी ब्याह के मौके पर जाते हैं। इसके अलावा और याद करने के लिए कि इसकी ऊंचाई की बात किया जाए तो पैंसठ फीट है, पैंसठ फीट है। और ये कितना दूर में फैला हुआ है, तो 25 एकड़ में फैला हुआ है। और यहाँ पे हनुमान मंदिर देखने को मिलेगा और एक आश्रम भी देखने को मिलेगा। ये सब ये आज का फैक्ट था। ये वीडियो पसंद आए तो आप लोग को लाइक करना है और वीडियो को देखिए बार बार शेयर करिए, इससे अच्छा वीडियो आप लोग को और आएगा। धन्यवाद आप लोग को Bihari Yodha से जुड़ने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।